तनाव और जीवन का आपस में गहरा संबंध है। तनाव जीवन में आते रहते हैं, उनसे जबरदस्ती लड़ने का फायदा नहीं। किसी भी समस्या का समाधान उसका सामना करने से होता है। अगर हमें किसी परीक्षा में बैठना होता है तो जो तनाव उसके पहले हमें महसूस होता है, वो तनाव हमें अत्यधिक श्रम करने पर मजबूर करता है। ये एक पॉजिटिव टेंशन है। और अगर आपको ये लगता है कि तनाव की वजह से आपकी ऊर्जा ही समाप्त हो गई है तो इसको मैनेज करने की आवश्यकता है। जब भी आपको लगे कि आपका तनाव आप पर भारी हो रहा है, आप प्राणायाम करें, ध्यान करें, योग करें। अगर आपको इन विधियों के बारे में जानकारी नहीं है, चुपचाप शांत बैठें और गहरी सांस लें। ये यकीनन आपके मन को, आपकी आत्मा को, आपके शरीर को शांत करेगा, रिलैक्स करेगा और साथ ही साथ परिस्थितियों से लड़ने की ताकत भी आपको देगा। नमस्कार, गुड मॉर्निंग, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का study with gyan prakash में। दोस्तों आज है 30 जून और चलिए शुरू करते हैं आज की मॉर्निंग न्यूज। सबसे पहले बात करेंगे, भारत सरकार ने उनसठ चाइनीज ऐप को बंद कर दिया है, क्योंकि ये जो ऐप थे वो इंडियन डेटा को विदेशी सर्वरों तक भेज रहे थे। हालांकि लंबे समय से जो इंडियंस हैं, भारतीय हैं, वो मांग कर रहे थे कि इन ऐप को प्रतिबंधित कर दिया जाए और अब सरकार ने अंततः इन ऐप्स को प्रतिबंधित कर दिया है। हालांकि प्ले स्टोर में अभी ये ऐप आपको दिखाई देंगे, प्ले स्टोर से हटने में इन्हें एक दो दिन का समय लगेगा। तो साथ ही साथ फ्रेंड्स मैं आपको बताना चाहूंगा कि अगर आप भी ये ऐप्स यूज करते हैं, जिनमें बहुत सारे ऐप हैं, कैम स्कैनर है, डू रिकॉर्डर है, यूसी ब्राउजर है, साथ ही साथ टिकटॉक जैसे और लाइकी जैसे ऐप भी शामिल हैं, तो आपको मैं यही कहूँगा कि अगर आपका कोई पर्सनल डेटा इस पर है तो उसे आप ये, मतलब प्राप्त कर लें और डेटा को डिलीट कर लें, क्योंकि एक दो दिन के बाद ये ऐप काम करना बंद कर देंगे और साथ ही साथ प्ले स्टोर पर भी ये ऐप अब आपको दिखाई नहीं देंगे। तो फिलहाल अब एक ऐसी लड़ाई जिसमें भारत जो है, जो विदेशी ऐप हैं, जो विदेशी ऐप भारतीय सूचनाओं को लेकर जाते हैं और इससे भारतीयों की जो सुरक्षा है, डेटा सिक्योरिटी को लेकर जो, जो खतरा है, उससे लड़ने के लिए ये ऐप जो है वो भारत सरकार ने प्रतिबंधित कर दिए हैं। और ये जो ऐप है इसमें शेयरिट भी शामिल है, Kwai, UC browser, Baidu map, scene Clash of Kings, do battery saver, hello, Likee, you cam इत्यादि जैसे कुल मिला के उनसठ ऐप इसमें शामिल हैं। और इसी के साथ निजता और डेटा की सुरक्षा के लिए सरकार ने इन ऐप्स को बैन किया है। और इसी क्रम में आगे बढ़ते हैं फ्रेंड्स, तो अगली खबर है कि अनलॉक टू के अंतर्गत स्कूल, कॉलेज, मेट्रो, सिनेमा 31 जुलाई तक रहेंगे बंद। कर्फ्यू का समय अब रात 10 बजे से सुबह 5 बजे तक होगा। हालांकि लोगों की आवाजाही पर प्रतिबंध नहीं होगा, यानी कि ये जो अनलॉक वन था उसमें जो प्रक्रिया अपनाई गई थी वही सेम प्रक्रिया जो है वो अपनाई जाएगी अनलॉक टू में भी, और इसकी जो समय सीमा है वो बढ़ाकर कर दी गई है अब 31 जुलाई तक। तो 31 जुलाई तक कोरोना के बढ़ते संक्रमण के बीच जनजीवन को पटरी पर लाने और जरूरत के मुताबिक सख्ती और केंद्र सरकार ने सोमवार को अनलॉक टू के लिए नियमों की घोषणा कर दी है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी आज शाम चार बजे देश को संबोधित करेंगे, जिसे आप अपने टीवी टीवी चैनल और रेडियो पर भी सुन सकेंगे। उत्तर प्रदेश के जो राज्य विश्वविद्यालय हैं उसके बारे में एक बड़ी खबर निकल के आ रही है कि अब कोई भी परीक्षा नहीं होगी। मैं यहाँ पर एक बात फिर से स्पष्ट करना चाहता हूँ कि बहुत सारे स्टूडेंट ये बात पूछ रहे हैं कि वो फाइनल ईयर में फाइनल ईयर में है तो क्या फाइनल ईयर की परीक्षाएं भी नहीं होंगी? तो फ्रेंड्स, कोई भी परीक्षा नहीं होगी। आप चाहे फाइनल ईयर में हो चाहे आप पीजी में हो, विश्वविद्यालय स्तर की अगर परीक्षा है तो वो परीक्षा नहीं होगी। और जो परीक्षाएं नहीं हो रही हैं तो उसके बारे में जो अभ्यर्थी होंगे उनको किस प्रकार से प्रमोट किया जाएगा अगली कक्षा में, इसके लिए एक फार्मूला बनाने जाने के बारे में बात कही गई है। तो कोरोना वायरस के संक्रमण के चलते प्रदेश में इस वर्ष राज्य विश्वविद्यालयों की परीक्षाएं नहीं होंगी। सभी विद्यार्थियों को प्रोन्नत किया जाएगा और परीक्षार्थियों के आयोजन को परीक्षाओं के आयोजन को लेकर मेरठ विश्वविद्यालय के कुलपति प्रोफेसर एन के तनेजा की अध्यक्षता में गठित समिति ने सोमवार को अपनी रिपोर्ट सरकार को सौंप दी है। तो देखिए, एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से ये भी इंपॉर्टेंट हो गया कि उत्तर प्रदेश राज्य सरकार ने परीक्षाओं के संबंध में किस कमेटी का गठन किया था। तो याद रखना कि मेरठ विश्वविद्यालय के कुलपति एन के तनेजा की अध्यक्षता में कमेटी का गठन किया गया था। तो ये भी एक आपका जीएस का क्वेश्चन हो गया। सरकार ने परीक्षाएं नहीं कराने के समिति के सुझाव को सैद्धांतिक रूप से मान लिया है और सरकार ने सभी विश्वविद्यालयों के लिए एक समान प्रोन्नति का फार्मूला तय करने को कहा है। तो ये फार्मूला अभी तय नहीं हुआ है और ये जो राज्य विश्वविद्यालय के लिए फैसला आया है उसमें 18 राज्य विश्वविद्यालय हैं और 27 प्राइवेट यूनिवर्सिटीज हैं, यानी कि निजी विश्वविद्यालय हैं। एक सौ उनहत्तर राजकीय, 331 सहायता प्राप्त और 6531 वित्त विहीन जो महाविद्यालय हैं वो इससे प्रभावित होंगे। कुल मिला के देखा जाए तो 48 लाख से अधिक विद्यार्थियों पर इसका प्रभाव होगा। तो यानी कि कोई भी परीक्षा अब नहीं होगी और विद्यार्थियों को किस आधार पर प्रमोट किया जाएगा इसके बारे में एक फार्मूला जल्दी आपको पता चलेगा। और तत्काल टिकट आईआरसीटीसी जो कि बंद कर चुका था, तत्काल टिकट की सेवा दोबारा से शुरू हो गई है। हालांकि 1 जुलाई से लेकर एक बारह अगस्त तक बहुत सारी ट्रेनें नहीं चलेंगी, लेकिन कुछ ट्रेनें चलने वाली हैं, तो उसके लिए आप तत्काल सेवा के का भी इस्तेमाल कर सकेंगे।
और बेसिक के अध्यापक कल से जाएंगे स्कूल, यानी कि छात्र नहीं आएंगे, शिक्षक कराएंगे कल से ऑनलाइन पढ़ाई। यूपी के बेसिक स्कूलों में जो अध्यापक हैं वो एक जुलाई से अपनी हाजिरी स्कूल में दर्ज कराएंगे। उसके पहले स्कूल को सैनिटाइज किया जाएगा और इसके बाद जो स्कूली क्रियाकलाप होते हैं उसको जो है अध्यापक वहां पहुंचकर आगे बढ़ाएंगे। साथ ही साथ ये भी कि वहां पर जाने के बाद जो स्टूडेंट होंगे, स्टूडेंट तो जाएंगे नहीं, जो टीचर्स होंगे वो जो स्टूडेंट्स के लिए ज़रूरी काम होता है उसको निपटाया जाएगा। तो यहाँ पर देखा जाए तो प्रदेश के परिषदीय विद्यालयों के शिक्षक और कर्मचारी एक से और माध्यमिक शिक्षा विभाग के छह जुलाई से स्कूल जाएंगे। तो माध्यमिक के जो टीचर है वो छह जुलाई से और बेसिक के जो टीचर है वो एक जुलाई से स्कूल में जाएंगे। यह निर्णय मुख्यमंत्री योगी जी की अध्यक्षता में सोमवार शाम बेसिक, माध्यमिक, उच्च और प्राविधिक शिक्षा विभाग के साथ हुई बैठक में लिया गया। वहीं मुख्य सचिव आर के तिवारी ने बताया कि जुलाई में विद्यार्थियों को स्कूल कॉलेजों में नहीं बुलाया जाएगा। बीएड की जो प्रवेश परीक्षा है उसके बारे में आप लोग जान लीजिए। ये जो प्रवेश परीक्षा है वो उनतीस जुलाई को ही होगी। और आयोग में सिर्फ दो सदस्य फंसेगा पीसीएस का इंटरव्यू। जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं कि जब पीसीएस का इंटरव्यू होता है तो उसमें जो अलग अलग इंटरव्यू का पैनल बनाया जाता है उसकी अध्यक्षता जो होती है, जो अध्यक्षता होती है वो आयोग के सदस्य करते हैं। फिलहाल आयोग में सिर्फ दो ही सदस्य बचे हुए हैं और ये दो सदस्य की वजह से अगर इंटरव्यू पैनल बनाया जाएगा तो उसकी संख्या मात्र तीन होगी, जिसमें काफी वक्त लगेगा। तो ऐसे में अभ्यर्थी जो है वो लगातार मांग कर रहे हैं कि पीसीएस 2019 की मुख्य परीक्षा से पहले पहले 2018 का परिणाम जारी कर दिया जाए। लेकिन अब यहाँ पर जो सदस्य हैं वही नहीं है, तो ऐसी स्थिति में अब पीसीएस का इंटरव्यू समय से कैसे पूरा होगा इसके बारे में अभी कुछ कहा नहीं जा सकता। आयोग के सदस्य डॉक्टर जयराम प्रसाद वैद्य सत्रह जून को और सुशीला सिंह 20 जून को रिटायर हो गई, जबकि सदस्यों के चार जो पद थे वो पहले से खाली थे। आयोग में अब केवल दो सदस्य हैं, डॉक्टर रामजी मौर्य और प्रेम कुमार सिंह। तो देखते हैं कि आगे अब ये इंटरव्यू की प्रक्रिया कैसे आगे बढ़ती है। और साथ ही साथ जूनियर हाई स्कूल के प्रधानाध्यापक और शिक्षक भर्ती को 2410 स्कूलों ने नहीं भेजा अधियाचन, पाठ्यक्रम तय होने का इंतजार किया जा रहा है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं कि प्रदेश में कुल 3000 से अधिक एडेड जूनियर हाई स्कूल हैं और इनमें शिक्षकों का चयन होना है। पहली बार इन स्कूलों में प्रधानाध्यापक और सहायक अध्यापक भर्ती के लिए लिखित परीक्षा होगी। बेसिक शिक्षा अधिकारी इन स्कूलों में रिक्त पदों का ब्यौरा नहीं भेज रहे हैं। 20 जून तक कुल 2410 स्कूलों के रिक्त पदों का ब्यौरा न मिलने पर शिक्षा निदेशक बेसिक डॉक्टर सर्वेंद्र विक्रम बहादुर सिंह ने नाराज़गी जताते हुए सभी बीएसए को पत्र लिखा है कि वे जल्द से जल्द पदों की सूचना भेजें ताकि परीक्षा संस्था को भेजकर भर्ती प्रक्रिया शुरू कराई जा सके। तो बहुत जल्दी ये भर्ती प्रक्रिया फ्रेंड शुरू हो जाएगी। आपको पता होगा कि अशासकीय सहायता प्राप्त जो जूनियर हाई स्कूल थे, उसमें शिक्षक चयन के लिए प्रबंध तंत्र साक्षात्कार करके नियुक्ति करता है। बीएसए उनका अनुमोदन करते थे, जिससे चयन में जमकर गड़बड़ियाँ होती रहीं। योगी सरकार ने 2019 में अध्यापक भर्ती नियमावली 1978 में संशोधन कर दिया और इसके तहत शिक्षक चयन की लिखित परीक्षा राज्य स्तर पर होनी है। प्रधानाध्यापक, सहायक अध्यापक की अर्हता में भी बदलाव हो चुका है। साथ ही चयन परिषदीय शिक्षकों की तरह गुणांक के आधार पर होना है। सरकार ने चयन नियमावली में जब बदलाव किया, उस समय कुल तीन हज़ार बयासी स्कूलों में चौबीस हज़ार शिक्षकों के पद सृजित और करीब तिरालीस सौ पद रिक्त थे। अब देखते हैं कि वर्तमान में कितने रिक्त पद निकल के सामने आते हैं और अभी पाठ्यक्रम भी तय नहीं हुआ है। कुल मिला के छह सौ बयालीस अधियाचन प्राप्त हुए हैं, जिसमें चौवालीस त्रुटिपूर्ण हैं। तो यहाँ पर देखना है कि अभी अधियाचन आयोग को कब प्राप्त होते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थे आज के सारे अपडेट्स और आपको बता दें कि बीएड की प्रवेश परीक्षा ये उनतीस को ही होनी है, तो इसके बारे में आप लोग बिल्कुल निश्चिंत रहें और तैयारी आप लोग करते रहें। साथ ही साथ डिग्री कॉलेजों में प्राचार्यों की नियुक्ति के विज्ञापन को चुनौती दी गई है। तो आपको पता होगा कि मार्च 2019 में जारी हुआ था यह विज्ञापन, जिसमें 290 पद थे डिग्री कॉलेजों में प्राचार्यों की नियुक्ति से संबंधित। हालांकि परीक्षा अभी नहीं हुई है, लेकिन यहाँ पर मामला जो है वो कोर्ट में पहुंच गया है और इस पर जो है कोर्ट ने 7 जुलाई तक सरकार से जवाब मांगा है। और आपको बता दें कि इसमें कुल जो मैटर है वो एपीआई यानी कि शैक्षिक प्रदर्शन सूचकांक को लेकर है। आवेदन करने की अंतिम तारीख 18 जून 2019 और एपीआई सूचकांक जमा करने की अंतिम तारीख 18 जुलाई 2019 थी। 18 जुलाई को ही यूजीसी ने अपने रेगुलेशन में बदलाव करते हुए 2018 का रेगुलेशन लागू कर दिया था। उसके बाद इस विज्ञापन को चुनौती दी गई है। तो फ्रेंड्स, ये थी आज की सारी update. Thank you so much for watching. और वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो इसे लाइक और शेयर आप लोग कर दिया करें। और दोस्तों, इस वीडियो को अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचाने की आप लोग कृपा किया करें। साथ ही साथ अगर आप खंड शिक्षा अधिकारी और अन्य परीक्षाओं की तैयारी कर रहे हैं तो आपके लिए लगातार प्रैक्टिस सेट अवेलेबल करवाए जा रहे हैं। रोज दोपहर में 12 बजे आपको एक नया प्रैक्टिस सेट मिल जाता है, जो कि खंड शिक्षा अधिकारी के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होता है। तो फ्रेंड्स, सारे प्रैक्टिस सेट आपको अवेलेबल हो रहे हैं बिल्कुल फ्री में। जल्दी आपको पीडीएफ भी दे दी जाएगी। Thank you so much, have a great day. जय हिंद।